दोस्तों कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं सुरेश एक बार फिर से SURESH ACADEMY में आपका स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हम ICAR Technician T1 के लिए Expected Questions की सीरीज चला रहे हैं, जिसमें सारे सब्जेक्ट्स की दो दो वीडियो Expected Question की मैं अपने चैनल पे डाल चुका हूं। अगर आपने नहीं देखी हैं तो आप उनको देख लीजिएगा, क्योंकि ये Expected Question ऐसे हैं जो आपके जो 7, 8 और 10 जुलाई को होने वाला एग्जाम है उसमें आ सकते हैं। उसके लिए एक्सपेक्टेड है, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो उसी सीरीज में आज हम Social Science की क्वेश्चन करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक। क्वेश्चन नंबर एक में क्या है देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा संगठन और मुख्यालय गलत ढंग से मिलाया गया है? देख लेते हैं कौन सा सही है कौन सा गलत है। सबसे नीचे से देखते हैं। खाद्य तथा कृषि संगठन कहाँ पे है भाई? रोम इटली में, बिल्कुल सही है। पहला डी तो सही है। अंतर्राष्ट्रीय डाक संघ बर्न में है, ये भी सही है। इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ है? लियोन में है, ये भी सही है। अंतर्राष्ट्रीय नागर विमान-, विमानन का संगठन, इसका मुख्यालय कहाँ है भाई? इसका सं-, मुख्यालय जो है लंदन में नहीं है, ये गलत है। इसका मुख्यालय जो है वो कनाडा के मॉन्ट्रियल में है। कहाँ है? कनाडा के मॉन्ट्रियल में है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, क्योंकि हमसे गलत ही पूछा है तो गलत ढंग से जो मिलाया गया है वो पूछा है, तो ए हमारा गलत मिला है, क्योंकि इसका ऑप्शन जो मुख्यालय जो होगा वो कनाडा होगा, लेकिन लंदन दिया है तो A will be the right answer. आगे बढ़ते हैं next question, question number two. Question number two, इनमें से भारत किस संगठन का सदस्य नहीं है, ये हमसे पूछा है। तो जैसा कि आपको पता होगा जी ट्वेंटी का है, सार्क का है, यूएन का है, लेकिन जी एट का ये सदस्य नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा जी एट, जिसमें बता दूं सा-, सार्क का जो मुख्यालय है वो कब कहाँ है? काठमांडू नेपाल में है, ठीक है। और इसके जो यूएन के हैं, इसके मैक्सिमम तो न्यूयॉर्क में ही है, बाकी जो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है उसका द हेग नीजर-, नीदरलैंड में है। और इसका जो जी ट्वेंटी का फॉर्मेशन स्थापना जो हुई थी वो कब हुई थी? 1999 में हुई थी। तो इसका जो राइट आंसर होगा बी होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन, विभिन्न देशों, विभिन्न देशों द्वारा हस्ताक्षरित करार क्योटो प्रोटोकॉल का संबंध किससे है? तो इनमें से किससे है ये पूछा गया है। तो जैसा कि आपको पता है क्योटो प्रोटोकॉल जो है वो पर्यावरण को स्वच्छ, परे-, जो हमारी जलवायु है उसको स्वच्छ रखने के लिए बनाया गया है। तो जो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा स्वच्छ पर्यावरण जलवायु परिवर्तन, इससे संबंधित है हमारा क्योटो प्रोटोकॉल। इसमें जो दिया है किसी भी प्राकृतिक आपदा से जी नहीं, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से जी नहीं, गहरे समुद्र से तेल और खनिज का अन्वेषण करने से जी नहीं। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number A will be the right answer. आगे बढ़ते हैं next question, next question, question number चार।
भारत ने किस देश के साथ पंचशील संधि पर हस्ताक्षर किए थे? तो मैं आपको बता दूं, ये जो पंचशील संधि है ये हुई थी उन्नीस सौ, उन्नीस सौ कब हुई थी? उन्नीस सौ बताइए भाई, उन्नीस सौ चौवन में हुई थी। ये जो पंचशील संधि है ये उन्नीस सौ चौवन में हुई थी और इसमें एक नारा आया था, इससे एक नारा निकला था, हिंदी चीनी भाई भाई। तो आप समझ गए होंगे ये संधि किसके बीच हुई थी? भारत और चीन के बीच हुई थी ये संधि। भारत और चीन के बीच पंचशील संधि हुई थी, जिससे एक नारा निकला था हिंदी चीनी भाई भाई। उसमें क्या हुआ था, उसकी कंडीशंस थी कि जो हमारा भारत है, चीन की, भारत चीन एक दूसरे की मदद करेंगे। अगर उनका कोई दुश्मन भारत में आ गया है तो भारत वाला बता देगा, और भारत का कोई दुश्मन चीन में है तो ये एक दूसरे को बता देंगे, एक दूसरे की मदद करना ये तय हुआ था पंचशील संधि में, एक दूसरे की मदद करना। और इससे जो नारा निकला था, क्या निकला था? हिंदी चीनी भाई भाई। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number C, option number C will be the right answer. आगे बढ़ते हैं next question, next question, question number पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच क्या कह रहा है देख लेते हैं हम। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है देख लेते हैं। भारतीय वन सेवा की स्थापना कब हुई थी? ये पूछ रहा है इंडियन फॉरेस्ट सर्विस जो है इसकी स्थापना कब हुई थी। तो मैं आपको बता दूं, एक ऑल इंडिया सर्विस एक्ट आया था। ऑल इंडिया सर्विस एक्ट जो है वो कब आया था? ऑल इंडिया सर्विस एक्ट उन्नीस सौ इक्यावन में आया था। कब आया था? उन्नीस सौ इक्यावन में आया था। जिससे क्या हुआ था, हमारी तीन ऑल इंडिया सर्विस होती हैं जिनमें आई ए एस आ जाता है, I P S आ जाता है, क्या आई ए एस और I P S, और हमारा तीसरा क्या है, I F S. क्या है? I F S. तो इनमें ये तीसरा जो भारतीय वन सेवा I F S है, इसकी इस एक्ट के according all India act, all India service act जो उन्नीस सौ इक्यावन है, इसके अकॉर्डिंग जो इसकी भारतीय वन सेवा की स्थापना हुई थी ये हुई थी एक जुलाई उन्नीस सौ छियासठ को। कब हुई थी? एक जुलाई उन्नीस सौ छियासठ को इसकी स्थापना हुई थी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। कौन सा हो जाएगा? Option number A will be the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर छः, माई कंट्री माई लाइफ नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ये हमसे पूछा गया है। माई कंट्री माई लाइफ पुस्तक के लेखक कौन है? ममता बनर्जी हैं, एल के आडवाणी हैं, या राघव बहल हैं, दमन सिंह हैं। तो मैं इसका आंसर बता दूं आपको, एल के आडवाणी जो हैं इसके लेखक हैं। और इसमें क्या है, एल के आडवाणी के व्यक्तिगत जीवन को का वर्णन किया गया है। इनके जो व्यक्तिगत जीवन है उसका वर्णन किया गया है किसमें? माई कंट्री माई लाइफ में। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number B will be the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन बताने से पहले मैं आपको बता दूं एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो कि है कि कल दो तारीख, तीन तारीख, चार तारीख और पाँच जुलाई, दो, तीन, चार, पाँच जुलाई को मैं एक एक मैराथन लेके आने वाला हूँ। आपके जो जीके की है उसकी कल लाऊंगा, और फिर मैथ की तीन को, और फिर साइंस की चार को, और फिर Social Science की पाँच तारीख को मैं मैराथन लाने वाला हूँ, और उसमें अति संभावित प्रश्न कराने वाला हूँ, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, जो कि आपके पेपर में आ भी सकते हैं। उनमें से कुछ क्वेश्चन ऐसे भी हो सकते हैं कि आपके पेपर में आ जाएं, तो इसलिए वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है आपके लिए क्लास। तो देखते हैं ये क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात क्या कह रहा है, केंद्रीय विधानमंडल का अध्यक्ष बनने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो देख लेते हैं, जो सच्चिदानंद जी हैं, तो ये आपको पता होगा, मैंने प्रीवियस वीडियो में भी बताया है, ये हमारे संविधान सभा के जो थे पहले अध्यक्ष थे, लेकिन अध्यक्ष तो जरूर थे लेकिन ये अस्थायी अध्यक्ष थे। कैसे? अस्थायी अध्यक्ष थे ये सच्चिदानंद सिन्हा, अस्थायी अध्यक्ष थे संविधान सभा के। और जी वी मावलंकर जी, ये आप जानते होंगे, ये लोकसभा के क्या थे? प्रथम अध्यक्ष थे। ये लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे जी वी मावलंकर जी। और जो हमारे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे, ये संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष बना दिए गए थे। क्या बना दिए गए थे? स्थायी अध्यक्ष बना दिया गया था किसे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को। और जो केंद्रीय विधानमंडल का अध्यक्ष बनने वाले पहले भारतीय जो थे वो हमारे थे विट्ठल भाई पटेल। कौन थे? विट्ठल भाई पटेल, जो कि 1925 से 1925 से 1930 तक रहे थे। कब तक? 1925 से 1930 तक रहे थे केंद्रीय विधानमंडल के अध्यक्ष। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number C, C will be the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ क्या कह रहा है देख लेते हैं। राष्ट्रीय विकास परिषद में कौन शामिल होते हैं? तो राष्ट्रीय विकास परिषद में कौन शामिल होते हैं ये हमसे पूछा है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जो राष्ट्रीय विकास परिषद है इसका जो गठन हुआ था, इसकी जो स्थापना हुई थी वो हुई थी छः अगस्त, छः अगस्त उन्नीस सौ बावन को। कब हुई थी? छः अगस्त उन्नीस सौ बावन को इसकी स्थापना हुई थी। और इसके जो सदस्य होते हैं हमारे जितने भी, हमारे भारत देश में जितने भी राज्य हैं सभी राज्यों के मुख्यमंत्री, तो जो सभी राज्यों के मुख्यमंत्री होते हैं वो इसके अध्यक्ष सदस्य होते हैं। तो हम, हमारा जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सभी राज्यों के मुख्यमंत्री। तो ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा, B will be the right answer. तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ। क्वेश्चन नंबर नौ क्या कह रहे हैं देख लेते हैं। फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? ये फ्रांस की आपकी जो वर्ल्ड ज्योग्राफी, वर्ल्ड हिस्ट्री है उससे संबंधित है। तो फ्रांस की क्रांति कब हुई थी ये हमसे पूछा है। तो ये तो आपको पता ही होगा कि फ्रांस की क्रांति कब हुई थी। अगर नहीं पता है तो मैं बता रहा हूँ, ये फ्रांस की क्रांति हुई थी ये सत्रह सौ नवासी में हुई थी। कब हुई थी? सत्रह सौ नवासी में हुई थी। और जब ये क्रांति हुई थी तब उस समय जब जो फ्रांस के शासक थे वो कौन थे? हमारे लुई, हमारे क्या थे? लुई सोलह थे। कौन थे? लुई सोलह थे। और ये जो ये कब से शासक थे? ये सत्रह सौ चौहत्तर से यहाँ के शासक थे। कब से थे? सत्रह सौ चौहत्तर से फ्रांस के शासक थे। और इन्हीं के टाइम पे क्या हुई थी? फ्रांस की क्रांति हुई कि जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, ये तो शासक थे सत्रह सौ चौहत्तर से, लुई सोलह जो कि फ्रांस की क्रांति के टाइम पे शासक थे, लेकिन उनसे पहले एक शासक हुआ करता था लुई चौदह। क्या? लुई चौदह, वो भी बहुत खतरनाक था। जो लुई सोलह जो थे ये भी एक अत्याचारी और निरंकुश शासक थे, लेकिन इसके अलावा जो इनसे पहले लुई चौदह जो शासक था वो भी बहुत खतरनाक था। वो तो ये कहता था, जैसे कि आपने उसमें देखा होगा ना बाहुबली में, बाहुबली मूवी में जो शिवगामी देवी जी होती हैं वो कहती हैं जो हमारे मुख से निकल गया वही रूल है। ऐसे ही ये कहता था जो हमारे मुख से निकल गया, जो इसके मुख से निकल निकला हर शब्द कानून होगा, इसके मुँह से निकला हर शब्द कानून होगा, ये कहता था। ये लुई चौदह कहता था कि मेरे मुख से निकला हर शब्द कानून होगा। तो ये इतना ज़्यादा खतरनाक था। तो आगे बढ़ते हैं, इसका तो राइट आंसर जो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी सत्रह सौ नवासी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस क्या कह रहे हैं देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर दस, लिवरे क्या था? लिवरे फ्रांस की मुद्रा थी या झंडा था या फ्रांस के राजमहल का नाम था या राष्ट्रीय शासक का नाम था? तो मैं बता दूं ये जो लिवरे थी ये एक मुद्रा थी। क्या थी? फ्रांस की उस टाइम की एक मुद्रा थी लिवरे। लेकिन अगर मैं आपसे पूछ लूँ जो फ्रांस की इस टाइम पे मुद्रा है वो क्या है, क्या बता पाएंगे? उसकी इस टाइम की जो मुद्रा है वो है यूरो। क्या है भाई? यूरो। फ्रांस की इस समय जो मुद्रा है वो है यूरो, और जो लिवरे है, लिवरे भी फ्रांस की एक मुद्रा ही हुआ करती थी। आगे बढ़ते हैं next question, next question, question number ग्यारह। क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या कह रहा है देख लेते हैं। एस्टेट से क्या अभिप्राय है? स्टेट से क्या अभिप्राय है ये हमसे पूछा गया है। क्या अलग अलग राज्यों को स्टेट कहा जाता था? नहीं जी। धार्मिक केंद्रों को स्टेट कहा जाता था? नहीं जी। और सीधे राज को दिया जाने वाला कर था? जी नहीं, ये भी नहीं था। तो फ्रांस के सामाजिक वर्ग का विभाजन था। तो जो एस्टेट था जो वो सामाजिक वर्ग का एक विभाजन था। तो मैं ये तो हमारा इसका आंसर हो गया। इसके अलावा मैं आपको बता दूं ये जो सामाजिक वर्ग का विभाजन जो, जो था फ्रांस में ये तीन भागों में बांटा गया था। कितने भागों में? तीन भागों में बांटा गया था। एक तो था, एक थे पादरी, एक थे पादरी, और दूसरे भाग में जो थे कुलीन वर्ग आता था। दूसरे भाग में कुलीन वर्ग आता था, एक दो, और दूसरे में कुलीन वर्ग जिसे उच्च वर्ग भी कह सकते हैं। और तीसरे में जो आता था वो निम्न वर्ग आता था। क्या आता था? निम्न वर्ग आता था। और निम्न वर्ग में हमारे कौन थे? छोटे मोटे व्यापारी जो थे वो थे, और इसके अलावा जो थे किसान, किसान जो थे इसी निम्न वर्ग में आया करते थे। और जो मैं आपको बता दूं ये जो फ्रांस की क्रांति हुई थी उस समय जो वहाँ की जनसंख्या थी वो दो पॉइंट आठ करोड़ थी। दो पॉइंट आठ करोड़ उस टाइम की जनसंख्या थी।
जैसा कि मैंने आपको बताया, ये जो विभाजन था, सामाजिक वर्ग का जो विभाजन था वो तीन भागों में था, पादरी, कुलीन वर्ग जिसे उच्च वर्ग कहते हैं, और तीसरा निम्न वर्ग जिसमें छोटे मोटे व्यापारी और किसान आते थे। तो इसमें हुआ होता क्या था, राज को कुछ कर दिए जाते थे, राज को कुछ कर दिए जाते थे। तो ये कुलीन वर्ग और जो निम्न वर्ग है ये तो पूरे पूरे कर देते थे, लेकिन जो पादरी लोग थे इनके लिए कर देने में भी छूट थी। क्या थी? कर देने में भी छूट थी। और उस समय वहाँ पर एक प्रत्यक्ष कर हुआ करता था जिसे क्या कहते थे? टाइल। क्या कहते थे? टाइल एक प्रत्यक्ष कर हुआ करता था। तो इसका जो आंसर हो जाएगा option number D, D will be the right answer. Estate क्या होता था? फ्रांस के सामाजिक वर्ग का विभाजन। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर हमारा क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह हमारा ये है, ये रहा आपके सामने। ये क्या कह रहे हैं? शक्तियों पर अंकुश लगाने और सभी मनुष्य को मूलभूत अधिकार प्राप्त करने के लिए फ्रांस में संविधान कब बना था? ये पूछ रहा है फ्रांस में संविधान कब बना था। जैसे हमारे देश का संविधान बना था, ऐसे ही फ्रांस में जो संविधान बना था वो कब बना था, ये हमसे पूछा गया है। तो जैसा कि आपको पता है सत्रह सौ नवासी में तो फ्रांस की क्रांति हुई थी, है ना। सत्रह सौ नवासी में फ्रांस की क्रांति हुई थी, उसके ठीक दो साल बाद क्या हुआ था, हमारा फ्रांस का संविधान बन गया था। क्या हुआ था? फ्रांस का संविधान बन गया था सत्रह सौ इक्यानवे में। और सत्रह सौ बानवे में क्या हुआ था? सत्रह सौ बानवे में ये गणराज्य घोषित हो गया था। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number B, B will be the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह क्या कह रहा है देख लेते हैं। वाटरलू की लड़ाई कब हुई थी? ये पूछ रहा है वाटरलू की लड़ाई कब हुई थी। तो मैं आपको बता दूं ये जो लड़ाई थी ये नेपोलियन और ऑस्ट्रिया के बीच हुई थी। किसके? नेपोलियन वर्सेस क्या हुई थी? ऑस्ट्रिया। ऑस्ट्रिया के बीच हुई थी। ऑस्ट्रिया और ऑस्ट्रिया के साथ क्या था? हंगरी। ऑस्ट्रिया के साथ था हंगरी। तो इन लोगों के बीच हुई थी, जिसमें ऑस्ट्रिया जो था वो विजयी हो गया था, ऑस्ट्रिया जीत गया था और नेपोलियन क्या गया हो गया था, हार गया था, ये पराजित हो, हो गया था नेपोलियन। ठीक है, तो ये जो लड़ाई हुई थी ये कब हुई थी? ये जो लड़ाई हुई थी ये अठारह सौ पंद्रह में हुई थी। कब हुई थी? नेपोलियन वर्सेस ऑस्ट्रिया की लड़ाई कब हुई थी? अठारह सौ पंद्रह में हुई थी इसकी लड़ाई। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो C will be the right answer हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह क्या कह रहा है देख लेते हैं। लुई चौदह के पतन के बाद, लुई चौदह के पतन के बाद दुकानदारों और कारीगरों के नेता कौन थे? तो इसके जो नेता हुआ करते थे, जब लुई चौदह मर गए थे तो उनके बाद क्या क्या हुआ था? मैक्समिलियन रोबेस्पियर, रोबेस्पियर जो है इसके शासक बन गए थे। दुकानदारों और कारीगरों के नेता कौन बन गए थे लुई सोलह के बाद? मैक्समिलियन रोबेस्पियर। तो मैं आपको बता दूं ये जो मैक्समिलियन रोबेस्पियर थे ये सत्रह सौ इक्यानवे तिरानवे से चौरानवे तक रहे थे।
जब तक ये रहे थे, ये कब तक रहे थे? सत्रह सौ तिरानवे से चौरानवे तक रहे थे। और ये जब तक भी रहे थे तब तक क्या हुआ था, इनके काल को जितने टाइम तक ये शासक रहे थे उस काल को आतंक का काल कहा जाता था। क्या कहा जाता था? आतंक का काल कहा जाता था। और क्यों कहा जाता था ऐसा? ऐसा क्यों कहा जाता था? ये भी तो आप सोचते होंगे ना कि ऐसा क्यों कहा जाता था। तो ऐसा इसलिए कहा जाता था क्योंकि भाई जो थे ये बहुत ज़्यादा खतरनाक थे। इनकी अगर कोई बात नहीं मानता था तो ये गिलोटिन पे चढ़ा देते थे। किस पे चढ़ा देते थे? गिलोटिन पे चढ़ा देते थे। अब गिलोटिन आप सोचते होंगे ये गिलोटिन क्या चीज़ है, तो मैं आपको बता दूं ये जो गिलोटिन थी ये गला काटने वाली एक मशीन थी। क्या थी? ये गला काटने वाली मशीन थी। जो इनकी बात नहीं मानता था उसे सीधे गिलोटिन पे टांग दिया, मार दिया, उसका गला काट दिया। तो ये गिलोटिन एक गला काटने वाली मशीन थी, ठीक है। तो ये कब तक रहे थे? सत्रह सौ तिरानवे से चौरानवे तक रहे थे। और इनके काल को क्या कहा जाता था? आतंक का काल कहा जाता था। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number C, C will be the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या कह रहा है? इससे पहले कि मैं इसका आंसर बताऊं मैं आपको एक बार फिर से इन्फॉर्मेशन दे दूं। दो, दो जुलाई, तीन जुलाई, चार जुलाई और पाँच जुलाई को हम एक एक मैराथन लाने वाले हैं। सारे सब्जेक्ट की एक एक दिन मैराथन लाने वाले हैं, तो उसको देखना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि उसमें जो क्वेश्चंस होंगे आपकी परीक्षा की दृष्टि से अति संभावित प्रश्न होंगे, बहुत ही ज़्यादा प्रोबेबल चांसेस होंगे उन क्वेश्चंस के आने के। तो इस वीडियो को ज़रूर देखें, जो मैं मैराथन लाने वाला हूँ उसको ज़रूर आप देखें। तो देख लेते हैं इसका आंसर क्या होगा हमारा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, द सोशल कॉन्ट्रैक्ट नामक पुस्तक किसने लिखी? तो एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट नामक पुस्तक जो है वो हमारे रूसो साहब ने लिखी थी। किसने लिखी थी? रूसो साहब ने लिखी थी। तो मैं आपको बता दूं ये जो रूसो साहब थे इनका जो पूरा नाम था वो था जीन जैक्स रूसो। क्या था? पूरा नाम भी पूछ सकता है, तो जीन जैक्स रूसो इनका पूरा नाम था। जीन जैक्स रूसो इनका पूरा नाम था। इसके अलावा इन्होंने एक बुक लिखी थी द सोशल कॉन्ट्रैक्ट. क्या लिखी थी? The social contract. इसके अलावा इन्होंने एक बुक और लिखी थी, क्या लिखी थी? ईमाइल। क्या लिखी थी? ईमाइल उन्होंने एक बुक लिखी थी। इसके अलावा रूसो ने एक नारा दिया था, रूसो ने एक नारा दिया था। क्या नारा दिया था? गो बैक टू नेचर। क्या दिया था? गो बैक टू नेचर। क्या दिया था भाई? गो बैक टू नेचर इन्होंने एक नारा दिया था। तो इनमें से अगर कोई भी पूछ लेता है तो आप आंसर दे पाएंगे। अब कहीं ना कहीं आप देखते होंगे मैं नंबर ऑफ वैल्यू कम करा रहा हूँ, क्वेश्चन एक कम आपको लगते होंगे, फिलहाल तो मैं अभी और करा रहा हूँ। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। लेकिन जो मैं इनका एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ ये उन उससे जस्ट तीन गुने क्वेश्चंस हो जाते हैं। इनका अगर आप एक्सप्लेनेशन भी शामिल कर लें तो ये जस्ट तीन गुने क्वेश्चन हो जा रहे हैं। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह, पेरिस शहर किस नदी के किनारे स्थित है? पेरिस शहर किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका तो डायरेक्ट मैं आंसर बता दूं आपको, सीन नदी के किनारे है। एक किस नदी के किनारे है? सीन नदी के किनारे है पेरिस शहर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्रह। क्वेश्चन नंबर सत्रह क्या कह रहा है देख लेते हैं।
यूआन, जिसे युआन कहते हैं, किस देश की मुद्रा है? ये किस देश की मुद्रा है ये हमसे पूछा है। तो आपको पता है युआन जो है वो चीन की मुद्रा है। कहाँ की मुद्रा है? चीन की। और जापान की क्या है? जापानी येन। क्या है? जापानी येन जापान की मुद्रा है। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आप ये समझ लीजिए जो क्वेश्चंस मैं करा रहा हूँ, जैसा कि मैंने टाइटल रखा है एक्सपेक्टेड क्वेश्चन, तो ये वाकई में एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं आपकी परीक्षा की दृष्टि से, ठीक है। ऐसी ही क्वेश्चंस मैं आपको जो कल की मैराथन क्लास है उसमें भी लाने वाला हूँ। दो, तीन, चार और पाँच का तारीख को जो मैं मैराथन लाने वाला हूँ उसमें भी ऐसे ही एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस लाने वाला हूँ। तो आगे बढ़ते हैं next question, next question, question number अठारह। क्वेश्चन नंबर अठारह क्या कह रहा है देख लेते हैं। क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा नए आर्थिक सुधारों का अंग नहीं है? इनमें से कौन सा नए आर्थिक सुधारों का अंग नहीं है, ये हमसे पूछा गया है। तो जैसा कि आपको पता होगा, जैसा कि आपको पता होगा उन्नीस सौ इक्यानवे में, उन्नीस सौ इक्यानवे में एक आर्थिक सुधार से रिलेटेड एक कानून आया था, जिसमें क्या आया था उन्नीस सौ इक्यानवे में क्या आया था भाई, उन्नीस सौ इक्यानवे में आर्थिक सुधार से संबंधित एक रूल आया था। क्या आया था? एलपीजी, जिसे आप कहते हैं L P G. L P G, L for liberalisation, liberalisation और पी फॉर प्राइवेटाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और जी फॉर ग्लोबलाइजेशन। तो यही हमारे थे ए बी और सी तो हमारा सही है, लेकिन हमसे पूछा है क्या अंग नहीं है, जो इसका अंग नहीं है, जो एलपीजी का अंग नहीं है वो हमसे पूछा है, तो ये होगा ऑप्शन नंबर डी। तो option number D will be the right answer. ये कब आया था? उन्नीस सौ इक्यानवे में आया था। कब आया था? उन्नीस सौ इक्यानवे में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्नीस। क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या कह रहा है, टिक्का रोग निम्नलिखित में से किस फसल से संबंधित है? तो मैं आपको बता दूं ये जो टिक्का रोग है ये मूंगफली से संबंधित है। क्या है? मूंगफली से संबंधित है। और आपको गन्ना का भी पता होगा, जो लाल वाला जो लग जाता है रोग वो होता है। तो फिलहाल तो जो टिक्का रोग जो है वो मूंगफली से संबंधित है। Option number D will be the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस। क्वेश्चन नंबर बीस क्या कह रहा है देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस, इसका क्वेश्चन इधर है लेकिन इसके सारे ऑप्शंस नहीं दिए हैं, ऑप्शन थोड़े नीचे दिए हैं, कोई नहीं, थोड़ा छोटा कर लेते हैं, आ जाएगा, सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। तो क्या कह रहा है, भारत द्वारा अंटार्कटिका में स्थापित प्रथम अनुसंधान स्टेशन का नाम क्या है? जो भारत द्वारा अंटार्कटिका में स्थापित जो प्रथम सबसे पहले जो स्टेशन बनाया गया था अनुसंधान स्टेशन, उसका नाम क्या है? तो मैं आपको बता दूं, फिलहाल तो इसका नाम जो है वो ऑप्शन नंबर सी में दिया है, हमारे ऑप्शन नंबर सी में हमारा दिया है। क्या दिया है अभी? दक्षिणी गंगोत्री। दक्षिण गंगोत्री जो है हमारा राइट आंसर हो जाएगा। भारत द्वारा अंटार्कटिका में स्थापित जो प्रथम अनुसंधान केंद्र था वो था दक्षिणी गंगो गंगोत्री, जो उन्नीस सौ तिरासी से चौरासी में, जो कि उन्नीस सौ तिरासी से चौरासी में स्थापित किया गया था। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option C will be the right answer. So दोस्तों, अगर आपको इस आज का एक्सप्लेनेशन समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक करें, क्योंकि ये आज का ला, लास्ट क्वेश्चन था, जो क्वेश्चन नंबर बीस जो था वो आज का लास्ट क्वेश्चन था। तो अगर आपको इसका एक्सप्लेनेशन समझ में आया है और क्वेश्चंस भी पसंद आए हैं तो आप वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। ठीक है, हमारी नेक्स्ट वीडियो और आगे की वीडियो पाने के लिए। So thank.